Welcome to Magnet Brains. मैं हूं तुम्हारी वैदेही मैम और आज हम पढ़ने वाले हैं कौन सा अगला टॉपिक है, ये वाला जो है evidences of evolution. तो ये है Chapter 7 का ही पार्ट जो है evolution वाला चैप्टर तुम्हारा। हम ऑलरेडी इसके पहले के दो टॉपिक्स कंप्लीट कर चुके हैं। अभी तक हमने क्या देखा कि ओरिजिन ऑफ लाइफ कैसे हुआ है ना, कि पूरा केमिकल Evolution हुआ, ऑर्गेनिक Evolution हुआ मोर प्रिसाइजली। उसके बाद क्या पिक्चर आई सामने कि ठीक है लाइफ तो आ गई, पर अब ये लाइफ क्या हुई, इवॉल्व होना स्टार्ट हुई। कुछ साइंटिस्ट का मानना था कि इवॉल्व नहीं हुई, जैसी थी वैसी ही है और ऐसी रहेगी, पर उसको भी कुछ साइंटिस्ट ने गलत प्रूव किया कि ऐसा नहीं है बाबा, इवॉल्व होती है। और कैसे पता चला इवॉल्व हो रही है, क्योंकि कुछ सिमिलैरिटीज मिल रही है आज का जो ऑर्गेनिज्म है उसमें, ऑर्गेनिज्म नहीं, आज के जो ऑर्गेनिज्म दिख रहे हैं अर्थ पे उनमें, और जो ऑलरेडी एक्सटेंट हो चुके हैं उनमें भी, जो एंसेस्टर है उनमें भी कुछ कॉमन सिमिलैरिटी शेयर होती है। ठीक, अब हम इस लेक्चर में ये पढ़ेंगे कि हमको कैसे पता चला। आप बोलो कि ठीक है मैम ये तो हमने देख लिया, पर हमको कैसे पता चला कि एक्चुअली Evolution हुआ है। तो यही हम पढ़ने वाले कि Evolution का प्रूफ या evidences of evolution कौन-कौन से हैं। बहुत बार डायरेक्ट क्वेश्चन इस एक टॉपिक पे आ जाता है, what are the different evidences of evolution. तो ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे कहाँ पे, इसी चैनल पे जिसका नाम है Magnet Brains, जहां मिलता है आपको कंटेंट फ्री यानी फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 12 तक, इंग्लिश मीडियम में, हिंदी मीडियम में और बहुत सारी एंट्रेंस एग्जाम के लिए भी। एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इस चैप्टर का ये जो एविडेंस ऑफ Evolution है उस पर भी बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। कम से कम एक या दो क्वेश्चन तो तुमको मिल ही जाएंगे हर एक एंट्रेंस एग्जाम में। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो अब एविडेंस की बात करें, क्योंकि अब हर चीज तुम लोग को तो आदत ही होगी, स्टूडेंट बोलती है मैम आपको कैसे पता या हम कैसे मान ले, तो ये जो हम कैसे मान ले उसका आंसर है evidences of evolution. तो देखो बहुत सारे अलग-अलग एविडेंसेस दिए गए या फिर पढ़े गए, स्टडी किए गए, उनमें से चार एविडेंसेस हमको पढ़ने हैं। पहला एविडेंस है फॉसिल वाला एविडेंस या फिर paleontological एविडेंस। अब देखो क्या हुआ कि जब कोई कंस्ट्रक्शन होता है, कोई नया शहर बस रहा है या कोई नया गांव बस रहा है या कोई नया प्रोजेक्ट स्टार्ट हो रहा है, तो बट ऑब्वियस वहाँ कंस्ट्रक्शन होगा। कंस्ट्रक्शन होगा तो ज़मीन का क्या करना पड़ेगा, उसको खोदना पड़ेगा। अब बहुत बार ऐसा हुआ कि एक्सकवेशन के टाइम पे, मतलब कोई इंटेंशनली नहीं कर रहा है, मतलब स्टार्ट कहाँ से हुआ, फॉसिल का बता रही हूँ मैं, स्टार्ट कहाँ से हुआ। जब उन्होंने ऐसे देखा कि किसी प्रोजेक्ट के लिए गए होंगे, कोई चीज़ एनालिसिस स्टडी करने के लिए गए होंगे, तो उन्होंने वहाँ की खुदाई स्टार्ट की, ठीक है, या फिर उसका एक्सकवेशन स्टार्ट किया, तो देखा नीचे ना फॉसिल मिलते जा रहे हैं। अब सिर्फ सिविलाइजेशन भी मिल रही है साथ में, और, और उन्होंने पता लगाया और, अ, डिगिंग स्टार्ट की तो उनको ना कुछ कुछ फॉसिल मिलने लगे। तो यही जो फॉसिल है उसी की जो स्टडी होती है। अब बोलोगे मैम फॉसिल कैसे, अच्छा अब जैसे मैंने बोला कि डायनासोर थे, अब मैं तुमको पूछूं बताओ कैसे पता लगा है, तो तुम बोलोगे अरे मैम जब खोदा गया तो नीचे उनकी हड्डियां मिली या फिर ऐसा स्टोन मिला जिसमें उनकी हड्डियां प्रेस की हुई थी, तो उसी को फॉसिल बोलते हैं। आई बात समझ? तो जो वो फॉसिल की स्टडी है उसी को हम क्या बोलते हैं, पेलियंटोलॉजिकल एविडेंस। तो जो वर्ड पेलियंटोलॉजी है that means study of fossil, ठीक।
तुम्हारे जिस भी शहर में रहते हो वहाँ कोई ना कोई म्यूजियम होगा, है ना, जूलॉजिकल म्यूजियम या हम बोल सकते हो नेचुरल हिस्ट्री से रिलेटेड कोई म्यूजियम होगा। और इन म्यूजियम या साइंस म्यूजियम सबसे सिंपल, तो साइंस म्यूजियम में कोई ना कोई एक फॉसिल तो रखा ही हुआ होगा। तो अगर नहीं पता कि एग्जैक्टली फॉसिल दिखता कैसे है तो जब भी टाइम मिले ज़रूर जाओ इन म्यूजियम को विजिट करो। तो वहाँ पे, और स्पेसिफिकली अगर कोई रीजनल साइंस सेंटर होगा या कोई रीजनल साइंस म्यूजियम होगा तो वहाँ पे ज़रूर मिल जाएंगे। इनफैक्ट वहाँ पे पूरा evolution की स्टेजेस भी बनाई हुई होंगी, ठीक है। तो अब जब तुम पढ़ रहे हो और फिर तब जाके उसको देखोगे तो समझोगे तो सब एकदम मैच करेगा, ठीक है। तो देखो, तो फॉसिल की स्टडी को क्या बोलते हैं, पेलियोन्टोलॉजी। और अगर कोई फॉसिल के बेसिस पे प्रूफ दे रहा है कि बाबा जब अर्थ क्रस्ट को खोदा तो क्या मिला, हड्डियां मिली, ऐसी ऑर्गेनिज्म की हड्डियां मिली जो आज नहीं मिल रहा है, इसका मतलब वो पहले कभी था। तो पहले कभी था तो उसको, उसी को हम क्या बोलते हैं, पेलियंटोलॉजिकल एविडेंस, ठीक। उसके बाद दूसरा एविडेंस कौन सा है, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। मतलब लोगों ने, लोगों ने, साइंटिस्ट ने एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेजेस की स्टडी की और उन्होंने स्टडी करके देखा कि अरे कुछ स्टेजेस में भले वो ऑर्गेनिज्म बड़ा होके किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में डेवलप हो रहा है, भले दो अलग-अलग स्पीशीज है, पर उनके एम्ब्रियोलॉजी में बहुत ज़्यादा क्या है, सिमिलैरिटीज हैं। तो उन्होंने बोला सिंस दोनों में बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी है, मतलब दोनों कहीं एक कॉमन एंसेस्टर से आई है, कॉमन एंसेस्टर से आई है, मतलब वही एक ही कॉमन एंसेस्टर धीरे धीरे एक स्पीशीज में चेंज हो गया और वही कॉमन एंसेस्टर दूसरी स्पीशीज में चेंज हो गया, मतलब हम क्या बोल सकते हैं, इवॉल्व हुआ है, ठीक। तो दूसरा कौन सा एविडेंस है, एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। तीसरा कंपैरेटिव एनाटॉमी एंड मॉर्फोलॉजी। अब ये वाला देखो, भले तुमको तुमने ये नहीं देखा हो, भले ये नहीं देखा हो, ये तो तुम नॉर्मल में भी करते हो। कैसे? अगर मैं बोलूँ अच्छा बताओ कि हम में और बंदर में क्या सिमिलैरिटी है, तो तुम बोलोगे मैम हम बाहर के फीचर्स देखेंगे, ठीक है। तो बाहर के कोई भी जब फीचर्स देखते हो, बाहर की स्टडी करते हो, तो उसी को क्या बोलते हैं हम, मॉर्फोलॉजी। अब तुम बोलोगे मैम आ, कुछ बंदर हैं वो भी अपने दो पैर पे चलते हैं, हम भी दो पैर पे चलते हैं, दो हाथ दो पैर, ठीक है। उसके बाद बॉडी पे हेयर्स है, हाँ उनके पास ज़्यादा हेयर्स है हम पे, हम पर हमारे भी तो स्किन पे हेयर्स है ना, तो ये हो गया। फिर ऐसे से करके अब वो भी मैमल है, हम भी मैमल है, ठीक है। अगर मैंने बोला कि चलो बताओ कि बिल्ली और हम में कुछ कॉमननेस ढूंढ के बताओ, तो बोलोगे अरे मैम दोनों मैमल ही तो है, तो बोलोगे हाँ। अब अगर मैंने बोला तुमको कि चलो एक काम करो कि हम में और सांप में कुछ ढूंढ, कॉमन ढूंढ के बताओ, या क्या सिमिलैरिटी है हम में और सांप में, तो बोलोगे मैम बाहर से तो ऐसा कुछ समझ में नहीं आ रहा। अब एक काम करना पड़ेगा, काट के अंदर देखना पड़ेगा, मतलब क्या, एनाटॉमी। तो जब बाहर की सिमिलैरिटीज खत्म हो जाती नहीं, तुमने ऑलरेडी इलेवेंथ में पढ़ा होगा नॉमेनक्लेचर वाले चैप्टर में कि जो नॉमेनक्लेचर या जो टेक्सोनॉमी है वो क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन एंड नॉमेनक्लेचर। तो जो आइडेंटिफाई करते हो, अगर तुम पहचानते हो तो कैसे पहचानते हो, सबसे पहले तो बाहर के फीचर्स को देखे, मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स को देखे, तो हम उसी का क्या करेंगे, कंपेरिजन करेंगे, ठीक। उसके बाद क्या करते हो, जब बाहर के फीचर्स खत्म हो जाते हैं तो अंदर काट के देखते हो, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, एनाटॉमी। तो अंदर की एनाटॉमी देखी। अब देखो मैं बोल रही हूँ कि चलो एक चमगादड़ ले, चमगादड़ नहीं, चलो सांप ही ले लो, ठीक है, या सांप से ज़्यादा बेटर है जिससे तुम्हें जल्दी समझ में आएगा कि एक चिड़िया ले लो, ठीक है। अब चिड़िया एव्स है और हम क्या है, मैमल है। अब बोलोगे मैम दोनों में क्या कॉमननेस है, वो तो ऐसे तो कुछ दिख नहीं रहा, पर जब काटा और अंदर खोल के देखा तो अंदर जो हड्डियों का अलाइनमेंट है बिल्कुल सेम है। अब उसका ये अलग बात है कि वो हड्डियाँ उसको उड़ने में जो फोर लिम्स है उसके, अ, मतलब विंग्स में डेवलप हो चुकी हैं, मतलब उसका काम उसको उड़ने में हेल्प कर रहे हैं, हम अपना डेली रूटीन का काम कर रहे हैं, ठीक, पर अंदर से एनाटॉमिकली दोनों सेम चल रहे हैं, हाँ ठीक है। उसके बाद, अ, ये बात हुई क्लियर। अच्छा उसके बाद, अच्छा एक बात बताओ, अब ये, ये तुम्हें आ गया समझ में। अब बोलोगे मैम हमने ऐसे दो ऑर्गेनिज्म बाहर का देख लिया, जब हमको लगा कि बाहर की मॉर्फोलॉजी खत्म हो गई, हमने उसको काट के देख लिया, अंदर के ऑर्गन्स मैच करके देखे, हड्डियों का स्ट्रक्चर मैच करके देखा, अगर हार्ट है तो कितना चेम्बर्ड है ये देख लिया, ब्रेन का कैसा बना है स्ट्रक्चर ये सब देख लिया। अब सपोज करो एनाटॉमी भी सेम नहीं मिल रही, अब क्या करें, अब कैसे बताएँ कि हम दोनों कॉमन है, क्यों? एक बात बताओ, जब तुमने ऑर्गन्स को देखा तो जल्दी बताओ ऑर्गन्स किसके बने हैं, टिश्यू के। टिश्यू किसके बने हैं, सेल के। सेल किसके बने हैं, बायोमोलिक्यूल्स के। तो आप एक काम करो, जब तुमको सेल तक भी नहीं मिल रहे सेम कुछ सिमिलैरिटी, तो सेल के अंदर जो बायोमोलिक्यूल है उन्हीं का कंपैरिजन कर लो। तो आखिरी वाला जो एविडेंस है वो किसका है, बायोकेमिकल सिमिलैरिटीज का। और अगर याद होगा तो ये बायोकेमिकल सिमिलैरिटीज हम पिछले चैप्टर में ही पढ़ चुके हैं, क्योंकि अर्थ पे जितनी भी लाइफ फॉर्म मिलती है वो सिर्फ उन चार बेसिस का नतीजा है। कौन कौन से, ए टी जी सी, इन्हीं का कॉम्बिनेशन हो रखा है और इतना ज्यादा डिफरेंस वेरिएशन आ चुका है। याद आया, बताया था कि जो ए यू जी कोडॉन है, जो एक स्टार्ट कोडॉन है या इनिशिएशन कोडॉन है, जो कौन से अमाइनो एसिड के लिए रिस्पॉन्सिबल है, मीथियोनिन। तो वो अगर कोडॉन एक बैक्टीरिया में भी बना रहा है और सेम कोडॉन ह्यूमन में भी मीथियोनिन ही बना रहा है। हुआ क्या क्लियर? तो जब बाहर का मॉर्फोलॉजी नहीं काम किया, तुमने एनाटॉमी देखा, एनाटॉमी नहीं जब काम किया तो तुमने क्या बोला कि चलो उसका जेनेटिक्स देखते हैं, या फिर जेनेटिक्स तो चलो और बाद में आएगा, ठीक है, उसका क्या करते हैं बायोकेमिकल देखते हैं। जब बायोकेमिकल नहीं बना तो एक काम करते हैं अब उसका जेनेटिक्स देखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, हुआ क्लियर? तो ये कुछ टाइप के एविडेंसेस हैं जो तुम्हारी बुक में लिखे हुए हैं। अब इन्हीं को हम क्या करेंगे, इन डिटेल पढ़ना शुरू करेंगे। और भी एविडेंसेस होते हैं, मतलब यहीं पे नहीं कहानी रुकती, साइटोलॉजिकल एविडेंस होते हैं, ठीक है। तो ये सारे एविडेंस तुम नीट वाले एग्जाम के लिए पढ़ोगे, क्योंकि बहुत सारे यही चैप्टर और इन डिटेल चला जाता है, ठीक। तो चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कौन सा, फॉसिल या फिर पेलियंटोलॉजिकल एविडेंस। तो देखो जरा, फॉसिल या पेलियंटोलॉजिकल एविडेंस मतलब क्या, किसको स्टडी कर रहे हैं, फॉसिल को, मतलब पत्थर को। पत्थर नहीं बाबा, कैसा पत्थर जिसमें किसी एनिमल का या प्लांट का रिमेन्स बचा हुआ है और फिर हम उसको पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो देखो जरा, fossil are remain of hard parts of life form found in rocks. अब ये हार्ड पार्ट्स क्या हो सकता है, हड्डियां हो सकती हैं, ठीक है, हो सकता है कोई, अ, फेदर का रिमेनिंग बचा हो, तो वो अगर हार्ड पार्ट्स, अगर वो डिग्रेड नहीं हुआ, हेयर हो गया, नेल्स हो गए, तो वो सारे हार्ड पार्ट, टीथ्स हो गए, तो ये भी हार्ड पार्ट्स हो गए। उसके बाद और क्या हो सकता है, अगर कॉर्क कैम्बियम है, मतलब जो प्लांट का बाहर का तना रहता है, वो जो वुड रहता है, वो अगर सपोज करो डिग्रेड नहीं हुआ किसी वजह से, तो वो भी हम एज अ फॉसिल कंसिडर कर सकते हैं, ठीक। एग, बहुत बार तो एग ही पूरा का पूरा मिल जाता है। अब अगर तुम्हें याद होगा तो रिसेंटली तो नहीं, दस साल पहले की बात है, जबलपुर के पास हमें डायनासोर के एग्स मिले थे। तो हमने बोला था कि भैया ये फॉसिल में ही मिले थे, तो उससे क्या कंक्लूजन निकाला गया कि सिंस यहाँ अंडे मिले हैं तो मतलब इस एरिया में भी कौन रहता था, डायनासोर तो रहते थे। कुछ आई आई कहानी समझ में? तो देखो, तो फॉसिल क्या है, hard parts of life form के क्या है, रिमेंट्स है, मतलब बचे हुए चीज है, रुमिनेंट्स है, ठीक है, या फिर रुमिनेंट्स है, रिमेन्स है, जो कहाँ मिल रहे हैं तुमको, पत्थर के अंदर मिल रहे हैं। अब पत्थर भी कैसा होना चाहिए, कोई भी पत्थर थोड़ा ना काम करेगा, कोई पर्टिकुलर टाइप ऑफ पत्थर या रॉक होना चाहिए। तो देखो, rocks form sediments and a cross, a cross section of earth crust indicate the arrangement of sediment one over the other during long history of earth. मतलब हम बोल सकते हैं कि किस टाइप के रॉक्स में हमको फॉसिल मिलेंगे, सेडिमेंट्री रॉक्स में। कैसे, समझो बात को कि सपोज करो बहुत साल पहले ये था एकदम टॉप मोस्ट लेयर, ठीक है, ये है तुम्हारे प्लांट, यहाँ कोई एनिमल घूम रहा है, ठीक है, अपन को नहीं पता है एनिमल कौन सा है, सब बड़े से सींग है उसके, ठीक है, अपना नया एनिमल अपन ने क्रिएट किया। अब क्या हुआ, किसी वजह से ये तीनों के तीनों क्या हो गए, मर गए। अच्छा, मर के कहाँ जाएंगे, यहीं गिरेंगे प्लांट के, मतलब अर्थ क्रस्ट के ऊपर, ठीक है, यहीं पे वो डिग्रेड हो गए, डीके हो गए, पर वापस हार्ड पार्ट्स तो वहीं रह गए, ठीक है, सेम प्लांट्स भी यहीं मर गए, ठीक। अब क्या हुआ, अब टाइम जा रहा है, उसके ऊपर धीरे धीरे डस्ट की लेयर बनती चली गई या सेडिमेंट्स आके डिपॉजिट होते चले गए, ये हो गए डिपॉजिट, एक लेयर हो गई डिपॉजिट, ठीक। अब कुछ समय बीता, फिर यहाँ पे दूसरा फ्लोरा फौना आ गया, अब ये दूसरा टाइप का फ्लोरा फौना आया, ठीक है, ये कोई दूसरा एनिमल है ऐसा, ठीक, चलो मोर ही लग रहा है पर जो भी है, ठीक है, ये दूसरा एनिमल आ गया। अब क्या हुआ, इनकी भी डेथ हो गई, नेचुरल डेथ हो गई या इंस्टेंट डेथ हो गई, कुछ भी हो गया, ठीक है। तो अब वो काम उनका रिमेन्स कहाँ रहा, इसी जगह पे रहा, ठीक है। अब क्या हुआ, एक टाइम बाद वापस इसके ऊपर सेडिमेंट डिपॉजिट हो गए, फिर से अब क्या हुआ, वापस वहां पे दूसरा टाइप का फ्लोरा फौना आने लगा, ये दूसरा टाइप का फ्लोरा प्लांट्स टाइप का है, ठीक है। उसके बाद यहाँ कोई दूसरा एनिमल रहने लगा, चलो ठीक है। अब क्या हुआ, अब ये भी मर गए, डेथ तो सबकी होती है कभी ना कभी, ठीक है, तो ये भी मर गए, तो अब इनके भी डिपॉजिट्स कहाँ रह गए, यहीं रह गए। चलो इसके ऊपर वापस एक सेडिमेंट की लेयर आ गई। अब बहुत साल बीते, उसके बाद तब तक कोई नहीं रहा, फिर वापस कुछ सालों बाद और कोई आ गए यहाँ रहने के लिए, तो ये अलग टाइप के प्लांट्स आ गए, ठीक है। चलो और ठीक है, ये दूसरा टाइप का कोई एनिमल आ गया। अब वापस ये मर गए, वापस नेचुरल डेथ हो गई, चलो, या कोई किसी कैटास्ट्रॉफिक के कारण हो गई, तो वापस इनके रिमेन्स यहाँ रह गए। अब क्या होगा, अब बहुत साल बीत गए, फिर वापस अर्बनाइजेशन हुआ या वापस नया सिविलाइजेशन सेटल हो गया, यहाँ रहने लगा। अब जैसे ही ये सिविलाइजेशन यहाँ रहने लगा, क्या हुआ, अब उनको ग्रोथ करनी थी, डेवलप होना था, तो एक्सकेवेशन स्टार्ट किया, मतलब ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए नए नए कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुए। अब जब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुए तो हुआ क्या कि ये लेयर बाय लेयर क्या हुआ, डिग होना स्टार्ट हुआ। तब जब इन्होंने ये वाली लेयर निकाली तो इस लेयर से क्या मिला उनको, एक एनिमल का रिमेन का फॉसिल मिला, इस लेयर से दूसरे एनिमल का रिमेन फॉसिल मिला, नीचे वाले से और कुछ मिला। तो यही, ये किस वजह से हुआ था, क्योंकि जब एनिमल मरा था उसके ऊपर क्या बिछ गई थी, सेडिमेंट्स। तो ये के जो फॉसिल है वो कौन से रॉक में मिलेंगे, सेडिमेंट्री रॉक में मिलेंगे। ये क्वेश्चन आता है एज इट इज ऑब्जेक्टिव में, ठीक। तो वही रॉक के क्रॉस सेक्शन को देख के हम बता सकते हैं कि अच्छा इतने सालों में ये लेयर क्या हुई, कंप्रेस हुई, तो इसके ऊपर ये वाला सेडिमेंट था, फिर इतने सालों में ये लेयर कंप्रेस हुई तो ये सेडिमेंट था। तो हम सेडिमेंट्री रॉक की लेयर्स को या क्रॉस सेक्शन को देख के स्टडी करके उसके अरेंजमेंट्स को हम बता सकते हैं कि ये पर्टिकुलर फॉसिल कितना पुराना था। हुआ क्लियर? अब देखो, different age rock sediment contain fossil of different life form who probably died during the formation of the particular sediment. यही मैंने बताया ना कि पहले एक लेयर आई, एक ऑर्गेनिज्म रहता था, मर गया, उसके ऊपर दूसरा लेयर जमा हो गया। अब ये लेयर जमा होना ऐसे नहीं कि मर गया तो एक दिन में ही जमा हो जाएगा, उसके लिए भी सालों लग जाएंगे, ठीक। अब जैसे सीधा सा लॉजिक है, ऐसा समझो तुमने गार्डन में कोई चीज खोदने के लिए, अ, देखा, ऐसे समझते हैं, एकदम सिंपल सा चीज, तुमने गार्डन में खोद रहे थे और तुमको लगा नहीं मैं काम करता हूँ, एक कटोरी छुपा देता हूँ, तुमने कटोरी छुपा दी और उसके ऊपर मिट्टी गाड़ दी, ठीक। अब क्या हुआ, अब छोड़ दिया, उस कटोरी को छोड़ दिया, उस कंटेनर को छोड़ दिया। अब बहुत टाइम बाद, एक 10-12 साल के बाद देखोगे ना, तो अब तुम जो सोचोगे कि इस लोकेशन पे वो मेरे को कटोरी मिल आ, आ, और ये अज्यूम करना कि बाकी मतलब तुम और कुछ डिस्टर्ब नहीं कर रहे हो, सारी चीज़ें एज इट इज बस उसके ऊपर डिपॉजिट होती जा रही हैं, ठीक। तो अब क्या होगा कि जब बहुत सालों के बाद, वाप-, 10 सालों के बाद ही देखोगे तो वो कटोरी की जो जिस जगह तुमने उसको गाड़ा था, अगर सॉइल इरोजन नहीं हो रहा है तो मेंटेनिंग द बाकी सारे जितने भी कंडीशन है उसको सेम मान के, तो वो कटोरी जिस जगह थी वो उससे नीचे चली जाएगी। क्यों? क्योंकि ऊपर क्या हो गया, सेडिमेंट्स के लिए डिपॉजिट हो गई। हुआ क्लियर? तो इसी तरीके से सेडिमेंट्री रॉक का फॉर्मेशन होता है। और सिंस सेडिमेंट्री के रॉक के बीच में क्या था, लाइफ फॉर्म थे, मरे हुए लाइफ फॉर्म के रिमेन्स थे, तो वो भी कंप्रेस होते चले गए, प्रेशर में दबते चले गए। अब बाद में जब एक्सकवेशन हुआ तो वो खुद पार्ट बन चुके थे रॉक के, ठीक। और फिर हम उसको स्टडी कर सकते हैं कार्बन डेटिंग से। तो जरा देखो, तो different age rock sediment contain different fossil of different life form who probably died during the formation of particular sediment. भाई एक सेडिमेंट के टाइम में या एक सेडिमेंट के फॉर्मेशन के ड्यूरेशन के टाइम पे जो भी एनिमल मरे वो वहीं दब जाएंगे, अगला सेडिमेंट आ जाएगा। आगे the method of radioactive dating is use, तो इसी को हम रेडियो एक्टिव डेटिंग से पता लगा लेते हैं कि कितना पुराना वो फॉसिल है। हुआ क्लियर? चलो आगे देखते हैं। अब दूसरा एविडेंस कौन सा था? एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस। कहा था ना कि एम्ब्रियो में हमने कंपेयर किया फिर बताया, तो वही अपन देखने वाले। तो ये एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट या एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस किसने प्रपोज किया गया था, किसके द्वारा प्रपोज किया गया था? अर्नेस्ट हेकल ने। Based upon the observation of certain feature during embryonic stage common to all vertebrate that that are absent in adult. तो उन्होंने कुछ फीचर्स देखे सारे वर्टिब्रेट्स में और इसके बेसिस पे कंक्लूजन निकाला कि सारे वर्टिब्रेट्स का एक ही कॉमन लाइन है। ये अलग बात है कि सारे वर्टिब्रेट्स में जो एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेज में जो कॉमन फीचर्स मिलते हैं वो अडल्ट होने पे गायब हो जाते हैं। अब देखो जैसे for example the embryo of all vertebrates including human, मतलब जब हम एम्ब्रियो फॉर्म में रहते हैं, मदर की वूम में रहते हैं, एम्ब्रियो स्टेज में रहते हैं, इंसान को भी मिला के develop a row of vestigial gill slits. हमारे जस्ट बिहाइंड हेड के पीछे वेस्टिजियल गिल स्लिट्स आ जाते हैं, ठीक है। अगर याद होगा, ये तुम ऑलरेडी पहले भी पढ़ चुके हो, कहाँ पे वापस बता देती हूँ, जो क्लासिफिकेशन है मोर स्पेसिफिकली जो तुम्हारा फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में जो एनिमल किंगडम है वहां तुमने पढ़ा होगा वर्टिब्रेटा के कैरेक्टर्स में कि क्या क्या होना चाहिए, नोटोकॉर्ड, ठीक है, उसके बाद क्या होना चाहिए, फेरेंजियल गिल स्लिट्स। अगर लाइफ टाइम में नहीं तो एम्ब्रियोनिक से लेके अडल्टहुड के कोई किसी एक स्टेज में होना चाहिए, अगर याद आ रहा हो तो। वहां चार पॉइंट्स पढ़े थे, उसमें से एक पॉइंट है वो गिल स्लिट्स, ठीक। तो उन्होंने क्या स्टडी किया, उन्होंने देखा कि किसी, किसी भी वर्टिब्रेट्स का, ऑल वर्टिब्रेट्स का अगर एम्ब्रियो ले लो तो उनके उस स्टेज में क्या होता है, उनमें क्या डेवलप होता है, वेस्टिजियल गिल स्लिट्स डेवलप होते हैं। कहाँ पे हो रहे थे, just behind the head, but it is a function, functional organ only in fishes. मतलब कहने को जब हम मदर की वूम में रहते हैं, एम्ब्रियो स्टेज में रहते हैं, तुम्हारे हमारे हेड के पीछे गिल स्लिट्स फॉर्म होते हैं, ठीक है। अब वो गिल्स मतलब क्या, बेसिकली पानी में सांस लेने के लिए जो ऑर्गन है उसको हम गिल्स बोलते हैं, करेक्ट। पर ये किस में होता है, फिशेस, ज्यादा से ज्यादा एम्फीबियन, पर उसके बाद जो रेप्टिलिया है, एव्स है और मैमल्स, इसमें तो गायब हो जाता है क्योंकि यहाँ पे तो लंग्स आ जाता है। पर देखो सिंस ये कैरेक्टर किसका है, एक वर्टिब्रेटा का है, इसीलिए जब हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में रहते हैं तो हम में भी ये क्या रहता है, होता है। ये अलग बात है कि जब हम अडल्टहुड में आते हैं तो ये पूरा ही हट जाता है। देखा, वही लिखा है उन्होंने, just behind the head, but it is a functional organ only in fish and not found in any other adult vertebrae. तो एक ऐसा कैरेक्टर जो सारे एम्ब्रियोनिक स्टेज में मिलता है वर्टिब्रेट्स के अंडर, तो इसलिए उन्होंने बोला कि हम एम्ब्रियो को की भी स्टडी करके पता लगा सकते हैं कि एक्चुअली इनका कॉमन एंसेस्टर कहां से आया है।
पर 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 हुआ क्या, ये जो एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस है इसको गलत साबित कर दिया गया। कितना है ना इस, इस चैप्टर में अपन को इस टाइप का पैटर्न बहुत देखने को मिला है। एक पहले किसी ने थ्योरी दी, दूसरा साइंटिस्ट है उसने बोला गलत बोल रहे हो, फिर अब सही थ्योरी दी गई। तो सेम ऐसे ही जो एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट है हम पढ़ते हैं किसने दिया और किसने गलत किया ये भी पढ़ना है। तो ये दिया गया था अर्नेस्ट हेकल ने, बट इसको रिजेक्ट करने का या डिसअप्रूव करने के लिए किसने स्टडी परफॉर्म की, केयरफुल एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, कार्ल अर्नेस्ट वॉन बेयर ने। He noted that embryo never pass through the adult stage of other animals. तो उन्होंने देखा कि एम्ब्रियो कभी भी अडल्ट स्टेज दूसरे एनिमल के पास नहीं होता। मतलब पास नहीं होता मतलब मैम क्या बोलना चाह रहे हो? देखो वेस्टिजियल गिल स्लिट्स, अब मैं ये बता दूं अपन में भी होता है जब हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में रहते हैं, पर बहुत बार कोई कैरेक्टर कंप्लीटली चेंज हो जाता है, ठीक। तो सिर्फ एम्ब्रियो को स्टडी करना, सिर्फ एम्ब्रियो को स्टडी करना और as a evidence of evolution मानना सही नहीं है। यही उन्होंने बताया था किसने, कार्ल अर्नेस्ट वॉन बेयर ने, कि उन्होंने देखा, उन्होंने सब बड़ा बड़ा लेवल पे उन्होंने स्टडी की, बड़े लेवल पे स्टडी की और उन्होंने कहा कि embryo never pass through the adult stage of other animal, embryo कभी भी दूसरे एनिमल की स्टेज से गुजरता नहीं है, ठीक। इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गया, इसलिए ये पूरा मतलब पढ़ना है एम्ब्रियोलॉजिकल स्टडी। फिर भी कुछ साइंटिस्ट कुछ हद तक केवल इस थ्योरी को मानते हैं क्योंकि हाँ हम देख सकते हैं कॉमन एंसेस्टर, पर हमेशा ये थ्योरी सही नहीं होगी या इंडिविजुअली इसी को एविडेंस लेके स्टडी करना evolution सही नहीं है। अच्छा, तीसरा मैंने क्या बोला था, जो हम इन जनरल करते हैं। अगर मैंने तुमको पूछा कि बताओ मेर में और सांप में क्या कॉमन है, तो तुम क्या बोलोगे, मैम मॉर्फोलॉजी देखेंगे, एनाटॉमी देखेंगे। तो इसी को हम बोलते हैं comparatively, comparative anatomy and morphology study. तो इसी को हम दो बड़े पोर्शन में डिवाइड कर सकते हैं, एक को बोलते हैं हम होमोलॉजी और एक को बोलते हैं एनालॉजी। होमोलॉजी मतलब जहां पे हम सिमिलर, देखो होमो मतलब क्या, सिमिलर है ना, तो सिमिलर फीचर्स की स्टडी कर रहे हैं, मतलब फीचर्स मतलब सिमिलर ऐसी चीज का स्टडी कर रहे हैं या ऐसे ऑर्गन का स्टडी कर रहे हैं जिनका स्ट्रक्चर कॉमन है, होमोलॉजी, ठीक। लॉजी मतलब स्टडी। अब यह होमो किसके लिए रेफर दिया गया है कि ऐसे ऐसा ऑर्गन के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ऐसा पार्ट ऑफ द बॉडी के बारे में पढ़ रहे हैं जिसका स्ट्रक्चर तो सेम है, मतलब सारे एनिमल में स्ट्रक्चर तो सेम है पर फंक्शन हर एनिमल अलग अलग तरीके से कर रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, होमोलॉजी, ठीक है। या इसी को बोल सकते हैं स्टडी ऑफ homologous ऑर्गन। अब इसी का उल्टा एनालॉजी या फिर स्टडी ऑफ एनालोगस ऑर्गन, जिसमें फंक्शन तो सेम है पर स्ट्रक्चर अलग अलग है। हुआ क्लियर? नहीं समझ में आ रहा? चलो देखते हैं। तो homologous ऑर्गन, वापस इसको स्टार मार्क कर लेना, इसके ऊपर बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। तो homologous ऑर्गन क्या होते हैं, जो स्ट्रक्चर में तो क्या होते हैं, सेम होते हैं, बट फंक्शन उनका क्या होता है, अलग अलग होता है। एग्जाम्पल देखो जरा, बुक का ही है, अगर तुम ध्यान से मैन, चीता, वेल और बैट, अब मैन भी देख लो, चीता भी देख लो, वेल भी देख लो, बैट भी देख लो, चारों के चारों क्या है, मैमल है, पर चारों के चारों अलग अलग ऑर्गेनिज्म है, अलग अलग सब डिविजन्स में पढ़ते हो उनको, ठीक। अगर तुम मैन का फोर लिम्ब देख लो, चीता का फोर लिम्ब, फोर लिम्ब मतलब ऊपर वाला, दो टाइप के लिम्स होते हैं, फोर लिम्ब मतलब सामने वाले लिम्ब और हाइंड लिम्ब मतलब नीचे पैर, ठीक है। तो फोर लिम्ब अगर मैन का देखो, चीता का देखो, वेल का देखो और बैट का देखो, तो तुमको एनाटॉमिकल मतलब अंदर से स्ट्रक्चर बोन्स का सेम मिलेगा। सेम मिलेगा मतलब सेम टाइप में मिलेगा, हमें ह्यूमरस मिलेगा, फिर रेडियो, ये रेडियो हो गया, या अल्ना हो गया, ये मतलब ये वाले अल्ना हो गई हड्डी है, ठीक है। फिर मिलेगा, फिर तुम्हें मिलेंगे कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और ये फेलेंजेस, सेम सेम पैटर्न मिलेगा। फिर वो भले इंसान का हाथ हो या फिर चीता के सामने वाले पैर हो या फिर वेल के सामने वाले फिन हो, है तो वो फोर लिम्ब है ना, ये अलग बात है वो मॉडिफाई हो चुके हैं फिन में, या फिर चमगादड़ के सामने वाले जो, अ, विंग्स हैं वो है। तो एनाटॉमिकली तो वो सेम है, मतलब स्ट्रक्चर से तो सेम है, पर देखो जरा ध्यान से फंक्शन उनके अलग-अलग हो गए। अब बोलोगे मैम फंक्शन कैसे, क्यों? इंसान का हाथ समझाने के लिए, लिखने के लिए यूज हो रहा है, बाइक चलाने के लिए यूज हो रहा है, ठीक है। चीते के स-, चा-, सामने वाला जो फोर लिम्ब है दौड़ने के काम आ रहे हैं। अच्छा, वेल का जो सामने वाला फोर लिम्ब है वो कन्वर्ट ही मॉडिफाई किसमें हो चुका है, फिन्स में, तो वो स्विमिंग में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। समझो बात को, फंक्शन अलग-अलग हो रहा है। और बैट के जो फोर लिम्ब है वो किसमें हेल्प कर रहे हैं, उड़ने में हेल्प कर रहे हैं। तो अगर मैंने काट के अंदर देखा तो मुझे स्ट्रक्चर तो चारों का सेम मिलेगा, अरेंजमेंट ऑफ बोन्स तो मेरे को सेम मिलेगा, अरेंज ऑफ पर्टिकुलर स्केलेटन तो सेम है, स्केलेटन नहीं, बोन्स का अरेंजमेंट सेम मिलेगा, बट हर, हर ऑर्गेनिज्म अलग-अलग फंक्शन में यूज कर रहा है। तो ऐसा स्ट्रक्चर जो फंक्शन में क्या है अलग-अलग, पर स्ट्रक्चर में है सेम, उसी को हम क्या बोलते हैं, होमोलोगस ऑर्गन। और उसी की स्टडी को क्या बोलते हैं, होमोलॉजी, ठीक है। अच्छा, homologous organ result in divergent evolution. अब ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लो, इसके ऊपर भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं, मतलब इस पॉइंट में भी, मतलब इस टॉपिक में भी ये वाली लाइन पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आ जाते हैं। अब डाइवर्जेंट Evolution का मतलब समझो। देखो डाइवर्जेंट दो टाइप के Evolution होता है, डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट। तो डाइवर्जेंट ऐसे समझो कि सपोज करो एक कॉमन जगह है, ठीक है, और वहां से अलग-अलग जगह चले गए, तो इसको हम क्या बोलेंगे, डाइवर्जेंट, ठीक है। एक कॉमन जगह है, ठीक है, वहां से लोग अलग-अलग चले गए। जैसे इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो ऐसी है, डाइवर्स पॉपुलेशन है, या ऐसे बोल सकते हैं इंडियन लोग दुनिया की हर देश में मिल जाएंगे क्योंकि बहुत डाइवर्सिटी है अपने, मतलब इंडिया में तो है ही डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा, बट इंडिया की भी जो पॉपुलेशन, जो इंडियंस लोग हैं वो हर कंट्री में जाके बस जाते हैं।
अब कॉमन क्या है उनमें कि वो इंडियंस है, ठीक है। अब एक जा रहा है यूएस में पढ़ाई करने, एक जा रहा है कनाडा में पढ़ाई करने, एक जा रहा है यूके में पढ़ाई करने, एक जा रहा है ऑस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने। तो देखो कॉमन एक जगह था पर अलग अलग जगह चले गए, तो इस टाइप का evolution है ना, मतलब जहां कॉमन क्या था, स्ट्रक्चर था, पर उनके फंक्शंस अलग अलग हो रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे, डाइवर्जेंट evolution. मतलब याद रखना है कि जो तुम्हारा होमोलोगस ऑर्गन है वो क्या, किस टाइप का evolution रिजल्ट करता है, वो करता है डाइवर्जेंट evolution को, ठीक। अच्छा, अब अब तुम जरा दिमाग लगा सकते हो कि इसी का उल्टा कि अलग अलग जगह से आ रहे हैं और एक जगह आ रहे हैं, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कन्वर्जेंट evolution, ठीक है। और वो किसका रिजल्ट होगा, जहां पे फंक्शन सेम होंगे पर स्ट्रक्चर अलग अलग होंगे, एकदम इसका उल्टा, मतलब एनालॉगस ऑर्गन, ठीक। तो चलो ये देख लेते हैं क्या लिखा है कि स्टडी ऑफ होमोलॉजी को, homologous ऑर्गन को क्या बोलते हैं, होमोलॉजी। और होमोलोगस ऑर्गन किसको रिजल्ट देते हैं, डाइवर्जेंट evolution को, ठीक। जैसे अब सपोज करो, इसी को अगर मैं समझाऊं तो ऐसे देखो कि सब लोग इंडियन हो, ठीक है। अब किसी ने बोला कि हमें पता चला न्यूरो साइंस सबसे अच्छा पढ़ाया जाता है यूरोप में, तो हम यूरोप के देश में चले गए। किसी ने बोला टेक्नोलॉजी पढ़ना है तो एमआईटी जाना है, यूएस में जाना है, तो कोई यूएस में चला गया, ठीक है। अब और किसी को और कुछ पढ़ना था, फैशन पढ़ना था, तो वो मिलान चला गया, इस टाइप से, ठीक है। तो हुआ क्या, कॉमन तो था सब में, क्या इंडियन, सब लोगों ने स्कूलिंग यहीं से की थी, सपोज करो ग्रेजुएशन भी यहीं से किया था। अब पीजी करने के लिए, पोस्ट ग्रेजुएशन करने के लिए अलग अलग देश में चले गए, तो क्या हुआ, तुम यहाँ से चले गए, पर कॉमन क्या था कि तुम सब लोग इंडियन थे, पैदा यहीं हुए थे, चले गए अलग अलग जगह, तो ये हुआ डाइवर्जेंट evolution. अब उस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करो, मतलब सपोज करो यूएस में बात करो या यूएस की कोई यूनिवर्सिटी के बारे में बात करो, तो वहां पे क्या हुआ, अलग अलग देश से लोग आ गए एक जगह पे, क्योंकि सब लोगों को पढ़ने का शौक था टेक्नोलॉजी को, ठीक है, उनको एआई पढ़ना था, एआई सबसे अच्छा यूएस में पढ़ाते हैं, तो सबका फंक्शन कॉमन था, भले उनका ओरिजिन अलग अलग था। मतलब फंक्शन जब सेम हो, स्ट्रक्चर अलग अलग हो, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इसी का उल्टा, होमोलोगस का जस्ट उल्टा क्या होता है, एनालोगस ऑर्गन, ठीक। तो वहां पे कैसा evolution मिलेगा, कन्वर्जेंट, अलग अलग जगह से आ रहा है और एक जगह पे आ रहा है, तो कन्वर्जेंट evolution. तो होमोलोगस ऑर्गन किसको रिजल्ट देता है, डाइवर्जेंट evolution, और वही एनालोगस ऑर्गन कन्वर्जेंट evolution, ठीक। अब देखो वही उन्होंने और एग्जाम्पल से एक्सप्लेन किया है कि अगर वर्टिब्रा, वर्टिब्रेट्स में हार्ट्स और ब्रेन अंदर से स्ट्रक्चर क्या है, सेम है, ठीक है। अब ये एग्जाम्पल क्यों इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम्पल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि as it is examples competitive exam में और साथ में तुम्हारे 12th बोर्ड के ऑब्जेक्टिव या वन मार्कर में पूछ लेते हैं, ठीक। तो ये अपन को याद रखो, वापस मैं बहुत बार बोलती हूँ कि कुछ पोर्शन तो ऑलरेडी पेपर के आउट ही हैं, जितने भी डायग्राम्स आएंगे सिर्फ एनसीईआरटी के ही आएंगे, कितनी भी बड़ी एग्जाम हो एनसीईआरटी के ही डायग्राम्स आएंगे, ठीक। एग्जाम्पल एनसीईआरटी के ही आएंगे और तुम वही छोड़ के जाओगे, ठीक है। तुम यहाँ वहां से सब पढ़ लोगे, मेन जो कंटेंट है जहां से मेन चीजें बनती हैं वो भी पढ़ लो, ठीक है। अब देखो आखिरी वाला कि प्लांट्स में भी कैसे ये देखने को मिलता है। The thorn and tendril of bougainvillea and cucurbita represent homology. अब देखते हैं इसको, तो जो थॉर्न, टेंड्रल और कुकरबिटा का जो मतलब बोगनविलिया दिखा है, तो बेसिकली टेंड्रल मतलब टेंड्रल और थॉर्न एनाटॉमिकली सेम है, मतलब दोनों का स्ट्रक्चर सेम है। अब फंक्शन दोनों में अलग अलग हो गया। बोगनविलिया में थॉर्न प्रोटेक्शन का काम कर रहा है, है ना, और वही कुकुरबिटा में टेंड्रिल सपोर्ट के लिए कन्वर्ट हो चुका है। मतलब दोनों के अंदर मिलने वाला टिश्यू एक ही टाइप का है, पर टिश्यू मॉडिफाई हो चुका है क्योंकि फंक्शंस दोनों को अलग अलग करवाना है। यहाँ चाहिए उसको प्रोटेक्शन और यहाँ उसको सहारा चाहिए कि भैया किसी के सहारे के भरोसे उसको लपेट लो और फिर अपने प्लांट को ग्रो करवा लो। हुआ क्लियर? तो ये किसका एग्जाम्पल था? तुम्हारा होमोलोगस ऑर्गन का। चलो स्टार्ट करते हैं एनालोगस ऑर्गन। चलो देखते हैं एनालोगस ऑर्गन क्या बोल रहा है। वही कि क्या रहेगा, फंक्शन सेम रहेगा, स्ट्रक्चर अलग अलग रहेगा। देखो they are not anatomical similar structure though they perform similar function. मतलब एनाटॉमिकली अलग अलग रहेंगे, पूरा स्ट्रक्चर ही अलग चलेगा, पर फंक्शन सेम होगा। मतलब कैसे, अब देखो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि मैं एक बटरफ्लाई के विंग्स कंपेयर कर रही हूँ और एक चिड़िया के विंग्स कंपेयर कर रही हूँ, अब कहने को तो विंग्स है दोनों, अब दोनों हेल्प कर रहे हैं किसमें, उड़ने में, मतलब फंक्शन तो सेम हुआ, पर एक है वर्टिब्रेट्स, एक कहाँ पे आर्थ्रोपोडन्स, दोनों एक में हड्डी है, पूरा प्रॉपर स्ट्रक्चर है, ये तो एक्सोस्केलेटन है, पूरी कहानी चेंज है। हुआ क्लियर? तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, एनालोगस ऑर्गन का। तो एनालोगस ऑर्गन की स्टडी को हम क्या बोलते हैं, एनालॉजी बोलते हैं, ठीक है। तो analogous organ result in convergent evolution. तो याद रखना है कि कॉमन एंसेस्टर अलग अलग जगह गया तो क्या बोलेंगे, डाइवर्जेंट Evolution, और अलग अलग जगह से फंक्शन एक है तो उसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्वर्जेंट Evolution. तो ऐसा हुआ तो कॉन्वर्जेंट Evolution, ऐसा हुआ तो डाइवर्जेंट Evolution, ठीक। चलो एग्जाम्पल्स देखो of analogy are the eye of octopus and of mammal, या मतलब मैमल की आंख और ऑक्टोपस की आंख क्या है, दोनों हेल्प कर रही है किसमें, विजन में, पर स्ट्रक्चरली एनाटॉमिकली दोनों अलग अलग है। आगे देखो, या flippers of penguin and dolphin. अब पेंगुइन क्या है, एक बर्ड है, ठीक है, ये अलग बात है उड़ नहीं पा रही है, ठीक है, पर हेल्प कर रही है किसमें, स्विमिंग में ही। और डॉल्फिन एक मैमल है, हेल्प कर रही है क्या, स्विमिंग में ही। तो एनाटॉमिकली दोनों अलग अलग है, फंक्शन तो एक ही कर रही है, ठीक। आगे देखो, sweet potato root modification and potato stem modification is another example of analogy.
एक है रूट का मॉडिफिकेशन और एक है स्टेम का मॉडिफिकेशन, पर दोनों में क्या हो रहा है, स्टोर तो फूड ही हो रहा है। हुआ क्लियर? तो ये किसका एग्जाम्पल था, एनालोगस ऑर्गन का। चलो आगे देखते हैं। अब आखिरी वाला कौन सा एविडेंस बचा था, बायोकेमिकल सिमिलैरिटी। तो बायोकेमिकल मतलब भाई हम केमिकल लेवल पे देख रहे हैं कि कौन से में केमिकल सेम है। तो देखो जरा, similarity in proteins and gene, वही अगर याद होगा मैंने बताया था, वही ATGC है, वही AUG है, वही GAG है। तो GAG ग्लूटामिक एसिड बनाता है, मतलब अमाइनो एसिड के लिए कोड करता है। तो सेम अमाइनो एसिड बैक्टीरिया में भी कोड कर रहा है, सेम अमाइनो एसिड मच्छर में भी कोड कर रहा है, सेम अमाइनो एसिड मछली में भी कोड कर रहा है और सेम अमाइनो एसिड एक इंसान में भी कोड कर रहा है। हुआ क्लियर? सेम। तो वही लिखा है, similarity in proteins and gene performing a given function among diverse organism give clues to common ancestry. मतलब एट द एंड सारी चीजें एक ही जगह से बनी हुई हैं। ये तो हमको पता ही है ना, अर्थ पे जितनी भी लाइफ फॉर्म मिलती है उसमें चार ही डीएनए में, मतलब जेनेटिक मटेरियल में चार ही नाइट्रोजनस बेस मिलते हैं। कौन कौन से? ए टी जी सी। हाँ, अब जहां पे जेनेटिक मटेरियल है आरएनए मिल रहा है वहां मिलेगा ए यू जी सी, पर वो चार ही है। मतलब तुम खुद सोचो, बता सकते हो कि सब सारे लाइफ का एक ही सोर्स है, वहीं से हम बने हुए हैं। तो अगर कुछ ऐसा हुआ कि सपोज करो कोई मीटियोर शावर हुआ और वहां पे थोड़ा प्रोफाइलिंग की गई, स्टडी की गई और वहां पे नाइट्रोजनस बेस कुछ अलग मिल रहा है, मतलब समझ जाओ ये अर्थ का तो लाइफ फॉर्म नहीं है, बाहर से ही आया है। या फिर आप बोलोगे मैम आपने तो खुद ही बता दिया मीट्रॉइड शावर हुआ, तो सपोज करो कोई ऐसा इनबिल्ट कोई रॉक था या कोई आइस कैप थी, उसके अंदर कुछ स्टोर था या कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म नया डिस्कवर हुआ, ठीक है, और उसके अंदर एटीजीसी का कॉम्बिनेशन नहीं, उसका डीएनए सीक्वेंसिंग की तो पता चला उसके अंदर एटीजीसी नहीं कुछ और और निकल रहा है। तो हम ये बोल सकते हैं कि सिंस इसके अंदर एटीजीसी नहीं है और पूरा अर्थ का जितना भी लाइफ फॉर्म है सब एटीजीसी पे ही डिपेंड है, इसके अंदर कुछ और मिल रहा है और नाइट्रोजनस बेस या कोई दूसरा बेस मिल रहा है, तो हम बोल सकते हैं हो सकता है ये बाहर से आया हो, हो सकता है पैनस्पर्मिया की थ्योरी की तरफ जाए, ठीक है, वो भले थ्योरी गलत है, या अब फिर भी कुछ लोग अभी मानते हैं, बहुत सारी मूवीज तक बनती है, शायद एटर्नल्स वाली मूवी, एवेंजर वाली जो सीरीज की, वो इसी के बेस पे कि कहीं बाहर से लाइफ आई थी, यहाँ उन्होंने रखी स्पोर्ट्स के फॉर्म में, ठीक है, वो सब छोड़ दो। पर वापस तो यही जो मॉलिक्यूलर लेवल पे जब हम स्टडी करेंगे तो हमें सारी चीज़ें एक जैसे ही दिखेंगे। तो ये दिखे, ये समझ में आएगा कि सबका एंसेस्टर क्या था, एक ही था। हुआ क्लियर? चलो आगे देखते हैं जो सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ जाते हैं, असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन यहाँ से फंसते हैं, ठीक है, या रीजनिंग वाले कि इसके बाद क्या हुआ, अरेंज करना रहता है ना, जो जिस टाइप के एमसीक्यू रहते हैं जहाँ पे बहुत सारे चार पांच स्टेटमेंट दे देते हैं और फिर वो बोलते हैं उनको अरेंज करो उस करेक्ट सीक्वेंस में, तो वो वाले क्वेश्चन इस पर्टिकुलर एरिया से बनेंगे। दूसरा असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन इस पर्टिकुलर एरिया से बनेंगे। तीसरा स्टेटमेंट वन एंड टू वाले क्वेश्चंस इस पर्टिकुलर एरिया से बनेंगे। हुआ क्लियर? चलो अब मूव करते हैं। एक और एविडेंस है, या जब हम बोल सकते हैं कि evolution में मदद कर रहा है, जैसा है कौन सा, एंथ्रोपोजेनिक एक्शन। अब एंथ्रोपोजेनिक एक्शन का मतलब क्या? मतलब evolution तो हो रहा है अपने पेस पेस पे, पर उसमें ना इंसान ने कुछ ऐसा कर दिया जिसकी वजह से कहानी चेंज हो गई या ट्विस्ट आ गया, कहानी में ट्विस्ट आ गया। पर वो ट्विस्ट कौन लेके आया? इंसान लेके आया। अब जानबूझ के नहीं लेके आया था, वो तो अपना काम कर रहा था, या उसको पता था कि डैमेज हो रहा है नेचर में, पर ये उसको नहीं पता था कि डैमेज तो हो रहा है पर साथ में natural selection भी हो रहा है या evolution भी होने लगा है, ठीक है। तो चलो ये एग्जाम्पल किसका है? एंथ्रोपोजेनिक एक्शन का। बहुत बार क्वेश्चन सब्जेक्टिव में आ जाता है, give one example with detail explanation of anthropogenic action interfering evolution. तो बेसिकली घबराना नहीं है, ये नहीं बोलना ये कैसा क्वेश्चन बना दिया, बाहर का क्वेश्चन कभी नहीं सुना। बेसिकली वो ये अब जो मैं पढ़ाने वाली हूँ वो पूरा एग्जाम्पल। तो ये वाला जो एग्जाम्पल है इसी को हम बोल सकते हैं evolution बिफोर आवर आईज। किसका एग्जाम्पल है? बिस्टन बेटुलेरिया का, मतलब पूरी मौत की कहानी है। अब बोलोगे मैम मौत क्या है, तो याद रखना है जो दिन में आती है ना उसको हम बटरफ्लाई बोलते हैं, ठीक है। और मौत रात में जो ऐसे एकदम फ्लैट विंग्स उसके रहते हैं, कहीं दीवार पे चिपकी हुई दिखेगी तो उसको मौत बोलते हैं, ठीक। अब ये कहानी शुरू कहाँ से हुई, तो कहानी है तो सुनो जरा। एक समय की बात है जब इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं था, मतलब इंजन नहीं बना था, जो भी चीजें होती थी इंसान को अपने हाथों से करनी पड़ती थी, ठीक है। कोई मशीन नहीं था, मशीनीकरण नहीं हुआ था, तो पॉल्यूशन नहीं था क्योंकि धुआं नहीं उठता था, मशीन को चलाने के लिए फॉसिल फ्यूल इतना बल्क में नहीं यूज होता था, धुआं नहीं था, धुआं नहीं था तो एयर पोल्यूशन नहीं था। अब याद करो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जहां पे पॉल्यूशन नहीं होता है वहां पे कौन ग्रो होता है? लाइकेन्स ग्रो होते हैं, जो कैसे रहते हैं? सिम्बायोटिक एसोसिएशन में रहते हैं एल्गी और फंजाई के, ठीक। तो यहाँ पे ओरिजिनली मतलब पिक्चर में क्या हो रहा था, समझो बात को वापस कि सिंस uh, पॉल्यूशन नहीं था तो पॉल्यूशन नहीं था तो कौन ग्रो होता था? लाइकेन ग्रो होता था। कहाँ ग्रो होता था? हर जगह ग्रो हो जाता था। जो भी ट्रीज थी उनकी बार्क पे लाइकेन ग्रो होता था। अब उस वजह से लाइकेन के ग्रो होने की वजह से जो बार्क का बैकग्राउंड आता था, मतलब बार्क तो ओरिजिनली ब्लैकिश ब्राउनिश, ब्लैकिश नहीं ब्राउनिश ब्लैकिश कलर की होती ही थी, वुडी कलर की तो होता ही है, बट लाइकेन उसके ऊपर ग्रो होता था, इसलिए वो कैसी बन जाती थी? वाइट, सॉरी बार्क किस टाइप का इंप्रेशन देती थी? व्हाइट कलर का। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर क्या ग्रो हो रखा था? लाइकेन ग्रो हो रखा था। ठीक, अब उस टाइम वहां पे कौन मिलता था? मॉथ मिलता था। मॉथ मतलब मैंने बताया इंसेक्ट एक टाइप का, ठीक है। तो अब उसमें भी दो वैरायटी थी, मतलब मॉथ में भी दो वैरायटी थी। एक वैरायटी थी जो लाइट कलर की थी और एक वैरायटी थी जो डार्क कलर की थी या मेलिनेटेड थी, मतलब डार्क कलर की थी। अब मुझे तुम जरा लॉजिक लगा के बताओ, सपोज करो ये पेन ब्लैक है और ये टी शर्ट भी ब्लैक है, करेक्ट। अगर मैंने इस ब्लैक में इस ब्लैक को छुपा दिया तो क्या दिखेगा क्या, ये बताओ, इसमें कुछ दिखेगा क्या? अब ये मत बोलना कि हाँ मैम पेन तो दिख रहा है। इन जनरल अगर मैं बोलूँ कि एक डार्क बैकग्राउंड में डार्क कोई ऑब्जेक्ट को मैं छुपा दूं तो वो किसकी तरह काम करेगा? कैमोफ्लाज की तरह काम करेगा। सिंस वो कैमोफ्लाज की तरह काम करेगा तो तुम इजीली उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे। तो कुछ ऐसी ही कहानी होती थी। दो टाइप की मॉथ मतलब बिस्टन बेटुलेरिया ऑलरेडी नेचर में मिलती थी, एक थी व्हाइट कलर की और एक थी मेलेनेटेड, ठीक, जिसमें डार्क कलर का पिगमेंट था। तो जो व्हाइट कलर की मॉथ थी जब भी उड़ के इस व्हाइट बैकग्राउंड वाले बार्क पे बैठती थी, व्हाइट बैकग्राउंड क्यों था? क्योंकि लाइकेन था, तो वो बैठती थी तो वो कैमोफ्लाज हो जाती थी, हाइड हो जाती थी, तो दिखती नहीं थी प्रेडेटर्स को, चिड़ियों को, जो, जो, अ, बर्ड्स इंसेक्टिवोरस थी नेचर में, मतलब जो मॉथ खाती थी, जो इंसेक्ट्स को कंज्यूम करती थी, तो उनको व्हाइट के व्हाइट बैकग्राउंड में छुप जाती थी, इसलिए दिखती नहीं थी। वहीं अब सारे पेड़ों पे लाइकेन उगा हुआ था, तो वहीं पे जब डार्क कलर की मॉथ उड़ के आएगी और यहाँ पे बैठेगी तो वो तो इजीली दिख जाएगी। अगर यही मैं बोलूँ कि सपोज करें ब्लैक पेन की जगह ऐसा देखो, ये ब्लैक पेन ब्लैक में छुपा तो क्या होगा, दिखेगा नहीं क्योंकि कैमोफ्लाज हो गया। अब ये ब्लैक पेन व्हाइट बैकग्राउंड में तो दिख रहा है क्योंकि एकदम इजीली कॉन, एकदम कॉन्ट्रास्ट कलर है ना, एकदम दिख रहा है कि हाँ ये ब्लैक पेन है, वो पूरा व्हाइट बोर्ड है। तो ऐसे ही एक्चुअल में कुछ होता था नेचर में, लाइकेन बल्क में उगता था, ट्री की ब्रांचेस पे उगता था, तो उस वजह से व्हाइट कलर का बैकग्राउंड देता था। तो जो व्हाइट कलर की मॉथ थी वो कैमोफ्लाज होके छुप जाती थी। पर वही जब मेलेनेटेड मॉथ, पिगमेंटेड मॉथ आके उसी व्हाइट बैकग्राउंड पे बैठती थी तो बहुत इजीली टारगेट हो जाती थी प्रेडेटर्स का। मतलब अगर इस टाइम पे मैं मॉथ का काउंटिंग करूंगी तो मुझे पॉपुलेशन में व्हाइट कलर बहुत ज्यादा मिलेंगी क्योंकि बहुत इजीली हंट नहीं हो रही वो, और वही डार्क कलर वाली मुझे बहुत जल्दी, अ, मतलब, अ, उनका नंबर मेरे को कम दिखेगा क्योंकि बहुत इजीली हंट हो रही। अब कहानी में चेंज कहाँ आया, ट्विस्ट कहाँ आया कहानी में? कहानी में ये ट्विस्ट आया कि इंसान ना, अम, बुद्धिमान हो गया, बुद्धिमान नहीं बोल सकते, इंसान ने साइंस में एडवांसमेंट कर लिया, इंजन बना लिया, स्टीम इंजन का फॉर्मेशन हो गया, साथ में इंडस्ट्री, इंडस्ट्रीज का सेटअप होना स्टार्ट हो गया, इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हो गया। सिंस इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हो गया तो क्या यूज होने लगा बल्क में? फॉसिल फ्यूल। फॉसिल फ्यूल मतलब हाइड्रोकार्बन, उसको बर्न करोगे तो क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड और सूट। सूट मतलब जो ब्लैक कलर का धुआं रहता है ना, उसको सूट बोलते हैं। अब वो उड़ के, अब वो उड़ के कहाँ चला गया? एयर में। क्या कॉज करने लगा? एयर पोल्यूशन। तो एयर पोल्यूशन करने लगा, तो जहां पे एयर पोल्यूशन होता है, जल्दी बताओ ये जो व्हाइट बैकग्राउंड आया था व्हाइट बैकग्राउंड किसके कारण आया था? क्योंकि लाइकेन ग्रो हुआ था। तो सिंस अब एयर पोल्यूशन आ गया है तो क्या लाइक्रे, लाइकेन ग्रो होगा? नहीं, जितना ग्रोन था नया तो ग्रो होगा नहीं, और जितना ग्रोन था वो भी मर जाएगा, मतलब हट जाएगा। अब होगा क्या कि ओरिजिनल कलर जो प्लांट्स की, प्लांट्स जो ट्रीज की बार्क का रहता है वो दिखने लगेगा, मतलब वही ब्राउनिश ब्लैक। अब बताओ अब चेंज क्या आएगा? अभी भी नेचर में वो दो वैरायटी है मॉथ की, कौन सी वाली? व्हाइट वाली और डार्क वाली, मतलब जिसमें ब्राउनिश ब्लैक का पिगमेंट है, ठीक। अब क्या होने लगी? वो उड़ने लगी। अब, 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 अब बताओ, अब बैकग्राउंड कैसा हो गया? डार्क हो गया। और अब उसमें जाके वो जब बैठेंगी, कौन सी? व्हाइट वाली, तो व्हाइट वाली कॉन्ट्रास्ट में रहेंगी, कैमोफ्लेज नहीं कर पाएंगी, इसलिए क्या हो जाएंगी? इजीली हंट हो जाएंगी। और वही डार्क वाली या मेलेनेटेड मॉथ क्या हो जाएगा? इसमें इजीली छुप जाएंगी, तो कैमोफ्लेज हो जाएंगी। तो अब इस टाइम पे जब काउंटिंग करोगे, जब पॉपुलेशन का काउंटिंग होगी मॉथ की, तो अब मेलेनेटेड या डार्क वाली जो मॉथ है उसका नंबर बहुत ज्यादा मिलेगा और व्हाइट वाली का नंबर कम मिलेगा। अब बात को समझना क्या है यहाँ पे, बोलोगे मैम इसमें क्या डिफरेंस आया? इसमें ये डिफरेंस आया कि natural selection होने लगा। देखो दोनों, दोनों टाइप की मॉथ, मतलब व्हाइट वाली और डार्क वाली मॉथ, और ऑलरेडी पॉपुलेशन में थी, पहले से थी, ठीक है, पर कंडीशंस चेंज हुए, एनवायरनमेंट में फैक्टर चेंज हुए, इसी वजह से एक टाइम पे एक वाली पॉपुलेशन को फायदा हो रहा था, व्हाइट वाली, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन, जब कोई पोल्यूशन नहीं था। और वहीं पे जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो, अ, पोल्यूशन हुआ, उस वजह से लाइकेन हट गए, जो फैक्ट्री से भी धुआं निकल रहा था वो भी जाके, अ, ट्रीज की बार्क पे डिपॉजिट हो गया, वो और कैमोफ्लेज करवाने लगा अब डार्क कलर वाली मॉथ में, और उस वजह से अब डार्क कलर वाली मॉथ का हंटिंग कम हो गया। प्रीडेटर इजीली अब किसको पॉइंट आउट कर पा रहे थे? व्हाइट कलर वाले को, और व्हाइट की हंटिंग ज्यादा हो गई, इसलिए आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन व्हाइट वाली मॉथ की पॉपुलेशन क्या हुई? कम हो गई, ठीक। तो ये क्या दिखाता है कि देखो जीन्स, अब तुम ऑलरेडी पढ़ चुके हो जीन्स, जो बेसिकली जीन्स मतलब क्या कि वो हम वो पर्टिकुलर सेगमेंट जो एक प्रोटीन के लिए कोड करता है, वो protein at the end phenotype में दिखता है। मतलब जो भी चीज तुमको फिजिकली दिख रही है वो हर चीज लिखी हुई रहती है डीएनए के अंदर in the form of gene, ठीक। तो ओरिजिनली दोनों कलर की मॉथ थी, पहले से थी, ठीक है, म्यूटेशन होके एक व्हाइट कलर की वैरायटी थी, एक डार्क कलर की वैरायटी थी, पर एनवायरमेंट में फैक्टर चेंज हुए और एक टाइम पे एक वाली पॉपुलेशन को क्या हुआ, फायदा मिला, ठीक है, मतलब उनका natural selection होने लगा, वो फिटनेस, फिटेस्ट, अ, स्पीशीज की तरफ दिखाने लगी, पर वहीं बाहर की कंडीशन चेंज हो गई, पूरी जो कंडीशंस है पूरी रिवर्स हो गई, और अब दूसरे वाले कैटेगरी वाली मॉथ को क्या होने लगा, फायदा होने लगा। तो चलो देखते हैं, यही बताया गया है। तो अगर ये दो पिक्चर्स देख सकते हो तो पहली वाली में अब ये मत बोलना मैम व्हाइट कलर वाली तो इसमें भी बहुत इजीली दिख रही है, ये तो ब्राउनिश कलर हो गया। हाँ ये एनसीईआरटी का डायग्राम है, पर एज्यूम करो कि इन्होंने ये वाला मतलब एज अ लाइट कलर दिया है, ठीक है, और ये वाला एज अ डार्क कलर दिया है, ठीक है। मतलब ये वाला कौन सा पिक्चर है, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन, और ये कौन सा है, आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन। अब ये अलग बात है कि इसका कलर थोड़ा और लाइट होना चाहिए था, नहीं बना है, पर ये मैं बता देती हूँ। तो ये वाला कौन सा है, अब, अब बोलोगे मैम अगर इनमें से कोई एक डायग्राम आ गया तो क्या करेंगे? कुछ नहीं करोगे। अगर डायग्राम एग्जाम में आया तो फिर वो कॉन्ट्रास्ट चेंज करके देंगे, पहली बात। और अगर उन्होंने कॉन्ट्रास्ट चेंज करके नहीं दिया तो एज इट इज डायग्राम, दोनों डायग्राम ऊपर नीचे वाला डायग्राम उठा के दे देंगे, तो तुम इजीली क्या कर सकते हो, आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो चिंता मत करो, जैसे यहाँ दिख रहा है एग्जैक्टली वैसा नहीं आएगा, वो कॉन्ट्रास्ट पिक्सल विक्सल सब जितना भी है, ब्राइटनेस डार्कनेस जो भी होता है सब चेंज करके देंगे, तुम इजीली उसको प्रिडिक्ट कर पाओ, ठीक। तो देखते हैं, in a collection of moth made in 1850, 1850 में इंडस्ट्रियलाइजेशन आया था नहीं, इसलिए क्या लिखा है, before industrialisation set in it was observe that there were more white colour moth on tree than dark wing और मेलेनाइज्ड मॉथ, क्योंकि व्हाइट में white, white background, white background आया था लाइकेन के कारण, उसमें व्हाइट मॉथ इजीली क्या हो जाती थी, कैमोफ्लेज हो जाती थी, तो हंट नहीं हो पाती थी। वहीं पे डार्क कलर वाली मॉथ इजीली हंट हो जाती थी, इजीली हंट हो जाती थी, इसलिए उनका नंबर कम था, इनका नंबर ज्यादा था। अब देखो, however in the collection carried out from the same area but after industrialization that is in 1920 there were more dark wing moth, बाद में इनका नंबर ज्यादा हो गया क्योंकि पोल्यूशन हो गया, पोल्यूशन हो गया तो जो बैकग्राउंड में लाइकेन था वो डिस्ट्रॉय हो गया, अलग से कार्बन भी इसके ऊपर डिपॉजिट होने लगा, तो अब ये डार्क में डार्क कैमोफ्लेज हो गई, व्हाइट वाली इजीली पॉइंट आउट होने लगी, तो उनका नंबर कम हो गया, that is the proportion was reverted. हुआ क्लियर? अब तो ये क्या था, ये था इंडस्ट्रियलाइजेशन बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं, evolution बिफोर आवर आइज, इसका भी एग्जाम्पल है। या फिर अगर तुम देख सकते हो ये सारा चेंजेस आया क्यों, क्योंकि ये सारा चेंजेस हुआ इस लाइकेन के हटने की वजह से। और लाइकेन क्यों उठा, क्योंकि प-, अ, हटा क्योंकि पॉल्यूशन हुआ। पॉल्यूशन क्यों हुआ, क्योंकि इंसान ने क्या स्टार्ट किया, इंडस्ट्रीज का सेटअप स्टार्ट किया। तो एट द एंड ये सारी चीजें डिस्टर्ब कहाँ से हुई, क्योंकि इंसान का इंटरफेरेंस था, इसलिए इस एविडेंस का नाम या इसी को हम किस में पढ़ते हैं, एंथ्रोपोजेनिक एक्शन में। अब देखो, the explanation put forth for this observation was that predator will spot a moth against a contrasting background. During post-industrialization period, the tree trunk become dark due to industrial smoke and soot. वही जब कार्बन डाइऑक्साइड जलते हैं, जब हाइड्रोकार्बन जलते हैं, जो काला काला धुआँ निकलता है, निकलता है, उसको हम क्या बोलते हैं, सूट बोलते हैं, सूट्स, ठीक है। Under this condition the white wing moth did not survive due to predator, dark wing और मेलानाइज्ड मॉथ सर्वाइव।
हुआ क्लियर? तो ये सारा किसका एग्जाम्पल था? अब ये अपन को सीक्वेंस याद रखना है, क्योंकि बहुत बार मैंने अभी फिर से बता रही हूँ ये किस में आता है। अगर एंट्रेंस एग्जाम में आया है तो अरेंज करने के लिए कि इवेंट्स का सीक्वेंस क्या हुआ, या असर्शन रीजन में आता है, या स्टेटमेंट 1 स्टेटमेंट 2 में आता है। और अगर सब्जेक्टिव पेपर हुआ तो सीधे सीधे वो 2 मार्कर में, अब बोलोगे मैम 2 मार्कर में इतना लिखने पड़ेगा, क्योंकि वो की वर्ड्स की पॉइंट्स को ढूंढेंगे। 2 मार्कर से लेके 2.5 तक, बस इतना ही है इसका, है ना, वेटेज। वो पूछ लेंगे कि एक एग्जाम्पल क्या, एक एग्जाम्पल के साथ सपोर्ट करो एंथ्रोपोजेनिक एक्शन जो evolution में हेल्प कर रहा है या natural selection में हेल्प कर रहा है, या फिर एक एग्जाम्पल दो evolution बिफोर आवर आईज का यूजिंग इंडस्ट्रियलाइजेशन एग्जाम्पल। तो ऐसा कुछ भी क्वेश्चन है उसमें यही आंसर लिख के आना है। हुआ क्लियर? तो यहाँ तक था। अच्छा एक और, अम, जो इसी का एक और पोर्शन बचा, देखो जरा। तो हम कंक्लूजन क्या निकालेंगे? Before industrialisation set in, thick growth of almost white colour lichen covered the tree. In that background the white winged moth survived but the dark colour moth were picked out by the predator. ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं ना। अब इसका कंक्लूजन हम क्या बोल सकते हैं? This also tell us that evolution, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, evolution is not a directed process in the sense of determinizing. It is a, a stochastic uh, process based on chance event in nature and chance mutation in the organism. अब क्यों चांस म्यूटेशन बोल रहे हैं? क्योंकि मैं बहुत देर से बोल रही हूँ कि नेचुरली नेचर में दोनों टाइप की मौत मिलती थी। अब नेचर में दोनों टाइप की मौत कैसे मिलने लगी? हो सकता है कि ओरिजिनली वो मौत डार्क कलर की हो, म्यूटेशन हो गया, वो वाइट कलर की मौत, मतलब एल्बिनो टाइप की मौत मिलने लगी जिसमें पिगमेंट ही गायब है। ये अलग बात रही कि एल्बिनो वालों या वाइट वाली जो मौत है उसको हेल्प मिल गई उसके इस म्यूटेशन के कारण, क्योंकि लाइकेन में वो छुप जाती थी, समझ में नहीं आता था। ठीक, मतलब म्यूटेशन तो था, वो भी एकदम रैंडम था, कोई किसी ने सोचा नहीं था, इसलिए चांस म्यूटेशन था। अब म्यूटेशन को खुद को एक्सप्रेस करने के लिए क्या मिल गया? सही एनवायरनमेंट मिल गया, सही फैक्टर मिल गया, या फिर सही चांसेस एंड इवेंट्स हो गए जिसकी वजह से वो जो म्यूटेशन हुआ वो बेनिफिशियल होने लगा। तो ऑटोमेटिकली जो दूसरा वाला ओरिजिनल जो भी फॉर्म था वो हटने लगा, और ये जो चांस वाला था वही प्रोजेनी, वही वाला ऑर्गेनिज्म अपनी प्रोजेनी को बढ़ाने लगा। हुआ क्लियर इतना? तो ये सब किसके बारे में था? वापस एंथ्रोपोजेनिक इवेंट। और इसके साथ ये वाला टॉपिक होता है खत्म। तो अपन क्या करेंगे, गूगल पे जाएंगे, टाइप करेंगे www.magnetbrains.com। जैसे ही एंटर दबाएंगे ये होम पेज आएगा। क्यों? क्योंकि मैग्नेट ब्रेन वो प्लेटफॉर्म है जहां मिलता है फ्री एजुकेशन। कहां से? किंडरगार्टन से लेके ग्रेड 12 तक, और बहुत सारी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी, इनफैक्ट इंग्लिश मीडियम में भी और हिंदी मीडियम में भी। तो तुम अपनी क्लास को सिलेक्ट करोगे, उसके बाद सब्जेक्ट को सिलेक्ट करोगे, फिर टॉपिक जो भी चैप्टर तुम पढ़ना चाहते हो उसके अंदर जो सब टॉपिक सुनना चाहते हो उसको सिलेक्ट करोगे और सुनना शुरू करोगे। सिर्फ सुनना नहीं, क्या करना है, याद भी करना है, और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। मिलते हैं हम अगली क्लास में नए लेक्चर्स के साथ, तब तक बने रहना है मेरे साथ और Magnet Brains के साथ।